हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई डिज़ाइन के लेडीज सॉक्स। और देखिए ये इसको मैंने थंब सॉक्स बनाया है और ये एंकल लेंथ में बनके कंप्लीट हुए हैं। यहाँ से देखिए हमने एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ नौ डिजाइन डाली हैं। उसके बाद हमने थंब बनाया है। अगर आपको बड़ी चाहिए तो आप एक डिजाइन और डाल सकते हैं, छोटी चाहिए तो आप एक ही डिजाइन कम कर सकते हैं। तो इस तरह से छोटी और बड़ी आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। और छः और सात नंबर को देखिए इजली ये आ जाएगी। और बूल हमारी थोड़ी सी मोटी है, आप इसको मीडियम बूल से भी बना सकते हैं। देखिए बेस भी इसका काफ़ी अच्छा बन के कंप्लीट हुआ है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं फंदे डालूंगी। फंदे मैं डबल बूल से ले रही हूँ और यहाँ से देखिए टेन नंबर सलाई ले रही हूँ। आप बूल के हिसाब से सलाई को लगा सकते हैं। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, इस तरह से हम पैंतालीस फंदे ले लेते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे पैंतालीस फंदे ले लिए हैं। अब हम दोनों तरफ से इसको उल्टा उल्टा बुनते हुए जाएंगे ऐसे। ये देखिए इस तरह से इधर से भी हम उल्टा बुनेंगे और उधर से भी उल्टा बुनेंगे ऐसे। तो ऐसे ही देखिए हमने यहाँ पे चार रो आने तक बनाया है और पांचवी रो में हमने उल्टे तरफ से ये पिंक कलर ऐड करना है। दोनों तरफ की आठ रो बनानी है। नौवीं रो जब उल्टे तरफ आएंगे तो हम यहाँ से कलर ऐड करेंगे। तो इतना हम बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं आगे का आपको। ये देखिए यहाँ पे आठ रो हमने बॉर्डर की बना ली है। एक दो तीन चार, चार इधर से और चार इधर से। उल्टे तरफ से मैंने पिंक कलर की वूल को ऐड किया और यहाँ पे हमने पैंतालीस फंदे लिए हैं। तो अब देखिए यहाँ पे हम इस फंदे को उतारेंगे और बाईस फंदे हम इधर रखेंगे, बाईस उधर रखेंगे। दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस। ये देखिए बाईस फंदे, पैंतालीस फंदों में से हमने बाईस फंदे इधर कर लिए और बाईस फंदे हम इधर कर लेंगे और बीच वाले फंदे पे हम फंदा बढ़ाएंगे। तो देखिए हम इसको एक बार बुनेंगे, वूल को अपने तरफ करेंगे, ये तीन हो गए, वूल को अपने तरफ किया और ये पांच फंदे हो गए, एक फंदे से पांच फंदे। अब हम इसको छोड़ देंगे ऐसे इस तरह से। उसके बाद हम वूल अपने तरफ करेंगे, यहाँ से हम बाईस फंदे इधर भी बुनेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, बाईस। ये देखिए बाईस फंदे हमने इधर कर लिए, ये सेंटर में हमने फंदा बढ़ा लिए। अब हम उल्टी रो पूरा उल्टा ही बुनेंगे ऐसे, एक फंदा उतार के यहाँ से, ये देखिए ये रो हम पूरा उल्टा बुनते हुए लास्ट तक जाएंगे ऐसे। तो इसको हम कंप्लीट करते हैं। ये देखिए लास्ट तक हमने उल्टी रो कंप्लीट कर ली। अब हम पलट लेंगे, आप सीधे तरफ आ जाएंगे। अब देखिए हमारे पास यहाँ पे चार फंदे बढ़ गए, एक फंदे से हमने पांच फंदे किए तो यहाँ पे चार फंदे बढ़े, तो हम दो फंदे इस साइड में ऐड कर लेंगे, दो फंदे इस साइड में ऐड कर लेंगे। तो अब हम यहाँ पे ये देखिए पहले हमने बाईस बुने, अब हम चौबीस बुनेंगे। तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस और दो हम इसमें से तेईस और चौबीस। ये देखिए अब इस वाले फंदे को, सेंटर वाले फंदे को हम सीधा बुनेंगे ताकि हमें आगे ये याद रहे कि हमें इस पे फंदा बढ़ाने हैं। तो हमने ये सीधा बुन लिया वूल अपने तरफ। अब इधर के हम चौबीस फंदे उल्टे बना लेंगे। ये देखिए पूरी रो अब हम उल्टा बुनेंगे। ये बिल्कुल सिंपल सॉक्स है जो बिगनर्स भी इजीली बना सकते हैं, जिनको उल्टा और सीधा बुनना आता है। ये देखिए लास्ट तक हम इनको बुन लेंगे।
ये देखिए इस तरह से। अब देखिए यहाँ से हमने ये चार रो कंप्लीट कर ली, दो गांठ स्टिच हमारी आ गई हैं सीधे तरफ। अब हम यहाँ से कलर ऐड कर लेंगे। आप चाहें तो इसको मल्टी कलर से भी बना सकते हैं या फिर बची वूल से भी बना सकते हैं, जो भी आप चाहें। तो यहाँ से हमने उल्टे तरफ से फिर से कलर ऐड कर लिया और पूरी रो हम उल्टा ही बुनते हुए जाएंगे लास्ट तक। तो हम ये रो बना लेते हैं। उल्टी रो हमने लास्ट तक कंप्लीट कर ली। ये देखिए, अब देखिए यहाँ से हम सीधे तरफ फिर से फंदा बढ़ाएंगे। तो हम आपको एक बार और दिखाएंगे। एक फंदा उतार के वूल अपने तरफ, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस और चौबीस। ये देखिए अब ये सीधा वाला फंदा आ गया। ये देखिए अब इस पे हम ऐसे देखिए एक फंदे से पांच फंदे एक बार बुना, वूल अपने तरफ, ये देखिए तीन हो गए और वूल कैसे करेंगे और ये बुन देंगे तो पांच हो गए। इसको हम छोड़ देंगे। अब यहाँ से हम वूल अपने तरफ करके पूरी रो उल्टा बुन लेंगे लास्ट तक। लास्ट तक मैंने इसे बना लिया उल्टा। ये देखिए ऐसे। अब यहाँ से हम पलट लेंगे, इस फंदे को उतार लेंगे। अब इधर से हम पूरी रो उल्टा बुन लेंगे लास्ट तक। उल्टी रो हमने कंप्लीट कर ली। अब हम सीधी रो पे आ गए। अब देखिए यहाँ से ये दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस। ये देखिए पहले हमने चौबीस फंदे बुने, अब हम दो फंदे इधर ऐड कर लेंगे इसमें से एक और दो, तो छब्बीस फंदे हो गए यहाँ पे। और छब्बीस फंदे हम इधर ऐड करेंगे, एक फंदा हम ऐसे सीधा बुन देंगे। देखिए इसका आपको ध्यान रखना है, तभी आपको ये अच्छे से फली सी आएगी इसमें। अब वूल अपने तरफ करेंगे, इधर के छब्बीस फंदे हम उल्टे बनाते हुए कंप्लीट करेंगे लास्ट तक ऐसे। अब इन्हीं सलाइयों को आपको इसमें रिपीट करना है। इसकी लंबाई हम ऐसे ही पूरा करेंगे। आप चाहें तो इसमें कई कलर लगा के बना सकती हैं, बची ऊल का, वूल का भी यूज हो जाएगा और आपका सॉक्स भी बन जाएगा। दो दो रो हर कलर से डाल के इसको बना सकती हैं। ये देखिए लास्ट तक हमने ऐसे बुन लिया। अब यहाँ से देखिए उल्टे तरफ से हम वापस कलर को ऐड कर लेंगे। ये देखिए ऐसे पूरी रो हम उल्टा बुनेंगे ऐसे इस कलर से। अब देखिए इसी तरीके से हम यहाँ पे जो फंदे बढ़ेंगे बीच में वो हम इस साइड दो और दो इस साइड ऐड करते जाएंगे और इसकी हम लंबाई को पूरा करेंगे, फिर हम आपको दिखाएंगे आगे। ये देखिए यहाँ पे हमने इसकी लंबाई को पूरा कर लिया और देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस रो हमने टोटल डाली हैं और एक डिजाइन में दो फंदे बढ़े हैं, तो दस दूनी बीस फंदे यहाँ पे बढ़ गए, बीस इधर बढ़े बीस इधर बढ़े। और यहाँ पे हमने पैंतालीस फंदे से इसको स्टार्ट किया था। तो देखिए अब मेरे पास छियासी फंदे हैं, जिसमें से हम आधे फंदे इधर करेंगे आधे इधर करेंगे। तो अब यहाँ से हम तैतालीस फंदे इधर कर लिए, हमने तैतालीस इधर कर लिए। अब हम थंब बनाएंगे तो देखिए ये यहाँ तक हमने पूरा बना लिया है। यहाँ पे दो रो आ गई, यहाँ पे ये एक रो आई हुई है। अब यहाँ से जब हम धागा लगाएंगे तो इस साइड में भी दो रो आ जाएंगी। तो यहाँ पे अब इस साइड का हम पहले बुनेंगे इस तरह से। फंदे आधे आधे करने हैं आपको और एक साइड का पहले बुनना है। तो अब दोनों तरफ से हम इसको ऐसे ही उल्टा बनाते हुए इसकी लंबाई पूरी कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं आगे। ये देखिए यहाँ पे हमने एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात रो बना ली हैं। अब आठवीं रो पे हम ये फंदे उल्टे तरफ से बंद कर देंगे ऐसे दो का एक करते हुए सारे फंदे हम बंद करेंगे। ये देखिए इनको ज़्यादा टाइट बंद नहीं करना है, मीडियम बंद करेंगे। तो हम इनको कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं।
अब देखिए इस साइड में हम वूल को ऐड कर लेंगे और इधर भी हम इतनी ही रो बनाएंगे जितनी हमने इस साइड बनाई है। और उसके बाद हम ये सारे फंदे बंद कर देंगे। उसके बाद हम आपको दिखाएंगे आगे का। अभी हम दोनों तरफ से इसको उल्टा उल्टा बुनते हुए ऐसे एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात रो बनाने के बाद आठवीं रो पे हम बंद कर देंगे इनको। ये देखिए हमने दोनों तरफ के पार्ट से ये बना लिए हैं। अब देखिए हम इसकी सिलाई करेंगे। तो सिलाई करने के लिए सीधा साइड जो है उसको हम अंदर कर देंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक और यहाँ से लेके ये देखिए इतना हम खुला छोड़ेंगे यहाँ पे और इतना यहाँ तक ये ऐसे बंद कर देंगे, ऐसे इतना। ये देखिए मिलाते हुए इसको हम सिलते जाएंगे। जो रो जिस कलर की है उसको हम वैसे ही पकड़ लेंगे और मिलाते हुए इसको सिल देंगे। ये देखिए यहाँ तक हमने, अब देखिए यहाँ से सिर्फ हम इतना ये छोड़ देंगे और बाकी हम ऐसे यहाँ तक ये मिलाते हुए सिल लेंगे, फिर दिखाएंगे। ये देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक सिल दिया। अब यहाँ पे हम एक बार इसे पक्का कर देंगे ताकि ये वूल यहाँ से खिंचे नहीं। अब हम दोनों साइड ऐसे करके देखिए ये अलग-अलग सिलेंगे। यहाँ से देखिए ऐसे बीच में से हमने ये ऐसे कर लिया, यहाँ से ऐसे करते हुए एक साइड का हम पहले सिल देंगे। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक ये सिल दिया। अब यहाँ से हम वापस इसी धागे को हम इसके अंदर से थोड़ा सा ऐसे करते हुए लाएंगे। ये देखिए इधर का कर दिया। अब हम इस साइड का भी ऐसे ही अलग से सिल देंगे। ये सेम तरीके से दोनों बनेंगी, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा।
यहाँ से इसको हम नॉट लगा देंगे ऐसे, इस धागे को कट कर देंगे।